हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे B Sc first year zoology का सेकंड सेमेस्टर है higher non chordata. Higher non chordata के अंदर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है Bipinnaria larva. एग्जाम पेपर में दो नंबर में आपसे पूछा जाता है डायग्राम के साथ। तो इस वीडियो के अंदर आप कवर करेंगे स्टारफिश के बारे में। ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोज़ बना चुका हूँ, तो आप चैनल के अंदर जाकर स्टारफिश को भी देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है Bipinnaria larva. यह स्टारफिश का लार्वा होता है। स्टारफिश के डेवलपमेंट में जब स्टारफिश का विकास होता है, डेवलपमेंट होता है, तो उसकी लाइफ साइकिल के अंदर थ्री लार्वल स्टेजेस आती हैं। Number first Dipleurula larva, Bipinnaria larva और Branchioleria larva. ये थ्री लार्वल स्टेजेस स्टारफिश की लाइफ साइकिल के अंदर आती हैं। ये जो डिप्लीलूला लार्वा होता है ये प्राइमरी बाइपिनेरिया कहलाता है। यानी कि जो डिप्लीलूला लार्वा होगा इसके अंदर कुछ चेंजेस होंगे और फिर इस चेंज की वजह से ये सेकेंड लार्वा में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसका नाम है Bipinnaria larva. फिर Bipinnaria larva में कुछ चेंज आएगा जिससे कि ये थर्ड लार्वल स्टेज में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसे हम बोलते हैं Branchioleria larva. तो इस प्रकार से लार्वा तो एक ही है, बस उसमें धीरे धीरे चेंज होने की वजह से उसे हम थ्री लार्वल स्टेजेस में डिवाइड कर देते हैं। तो सिंपली गाइज आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है और इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। तो डिप्लीलूला लार्वा में क्या चेंज आता है वही हम देखते हैं। तो डिप्लीलूला जो लार्वा होता है इसके सामने के तल पर एक बड़ी प्री ओरल लोब बन जाती है। प्री ओरल मतलब, प्री मतलब पहले और ओरल मतलब माउथ। तो माउथ से पहले एक लोब बन जाती है जो चारों ओर से सीलिया के एक प्री ओरल लोब से एनवलप हो जाती है। अभी मैं आपको डायग्राम भी दिखाने वाला हूँ। इसी प्रकार इसके प्रत्येक लेटरल में थ्री लेटरल लोब्स बन जाती है। तो प्री ओरल लोब्स बन जाती है, लेटरल लोब्स बन जाती हैं और जो सीलिया के एक पोस्ट ओरल लूप द्वारा एनवलप हो जाती हैं। इस टाइप से जो बना लार्वा है इसको हम बोलते हैं Bipinnaria larva. तो सिंपली गाइस Bipinnaria larva क्या है, जब ये जो डिप्लीलूला लार्वा है जब इसमें चेंज हो जाता है तब ये कन्वर्ट हो जाता है Bipinnaria larva में। और जो चेंज आया मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि क्या क्या चेंजेस आते हैं। तो ये जो Bipinnaria larva होता है यह फ्री स्विमिंग लार्वा है, पानी में तैरता रहता है, फ्री स्विमिंग करता है और यह कुछ हफ्तों बाद, कुछ वीक लेगा, टाइम लेगा और फिर ये कन्वर्ट हो जाएगा Branchioleria larva में। सो गाइस दो नंबर में आपको इतना ही लिखना है और एक चीज़ ध्यान रखना है कि डायग्राम डेफिनेटली आपको बनाना ही होगा। तो डायग्राम की अच्छे से अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। ये आप देख सकते हैं ये प्री ओरल आर्म है, ये डोर्सोमीडियल आर्म है, ये डोर्सो लेटरल आर्म है, ये माउथ है, ये एनस है और ये इसका स्टमक है। ठीक है, माउथ एनस के बीच ये स्टमक है, ये इसका पोस्ट पोस्टेरियो लेटरल आर्म है। तो ये इसके बॉडी पार्ट्स को आपको ध्यान रखना होगा। तो ये था हमारे पास Branchioleria larva. तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आप डायग्राम भी देख सकते हैं, ये स्लाइड का डायग्राम है। ठीक है, I hope आपको क्लियरली दिखाई दे रहा हो। ये आप देख सकते हैं इसकी प्रत्येक बॉडी का नोमेनक्लेचर है। ये आप इस डायग्राम की हेल्प से आप आसानी से समझ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों स्लाइड में ये लार्वा इस तरह से दिखाई देता है। तो सिंपली Bipinnaria larva जो है इसमें आपको दो नंबर में अगर आपसे पूछा जाए तो आप इतना ही लिखेंगे। और फाइनली अगर आप इस तरह के सभी शॉर्ट क्वेश्चन कवर करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जाएंगे, I mean Play Store पर जाएंगे, आपको वहां पर Bio Book Tag नाम से एक एप्लीकेशन मिलेगा जिसे आप डाउनलोड करेंगे तो उसके अंदर इस तरह के सभी शॉर्ट क्वेश्चन कवर किए जा रहे हैं।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.